अब तो आपको भी समझ में आ गया होगा कि रेस शुरू हो चुका है और इस रेस में जितने भी खिलाड़ी हैं अपना अपना दाव और प्रैक्टिस शुरू कर चुके हैं। जैसा कि आपको पता है कि इस देश में अब दो धाराएँ बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं, एक मोदी समर्थन की तो दूसरी मोदी विरोध की। यानी भाजपा के इतर जो जो दल हैं जो वर्तमान सरकार से नाराज़ हैं उनका एक अलग गुट बनने की तैयारी हो रही है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी के साथ भी कई दल हैं। अभी बहुत सारे दल हैं जो इस उधेड़ बुन में लगे हुए हैं कि पलड़ा किधर भारी होगा, किधर बेहतर डील मिलेगा, उसके हिसाब से वो अपनी रणनीति तैयार करें। Bihar में इस खेल को लंबे समय से खेला जा रहा है, लेकिन अब जैसा कि लग रहा है कि रेस शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि महागठबंधन में सात दल हैं। इसके अलावे कई ऐसे दल हैं जो किसी भी गठबंधन का हिस्सा नहीं हैं, तो वहीं कई दल हैं जो गठबंधन से बातचीत हो चुकी है लेकिन अभी वो विधिवत रूप से घोषणा नहीं किए हैं। ऐसे कई दलों में एक दल आपको मुकेश सहनी वाला भी है, वीआईपी। मुकेश सहनी लगातार अपनी ताकत दिखाते रहे हैं और चाहे वो Bihar में चुनाव हो या फिर उत्तर प्रदेश में, अपनी ताकत को दिखाने में वो एक डेग भी पीछे नहीं रहे हैं। आपको याद होगा कि पिछला चुनाव में उन्होंने ताल ठोक दिया था भाजपा के विरुद्ध। हालांकि इसका उन्हें काफ़ी घाटा सहना पड़ा, लेकिन एक बात उन्होंने साबित कर दिया कि वो मैदान से हिलने वाले नहीं हैं। जब खूंटा गाड़ दिया तो गाड़ दिया। एक बार फिर से मुकेश सहनी को लेकर के चर्चाएं तेज हो गई हैं। कहा यह जा रहा है कि मुकेश सहनी को बड़ा ऑफर मिला है, भारतीय जनता पार्टी ने दिया है और उस पर उनको कहा जा रहा है कि सकारात्मक विचार करने की बात कही जा रही है। हालांकि सूत्र ये बता रहे हैं कि मुकेश सहनी ने जो शर्त रखी है वो अभी तक पूरी नहीं हो पाई है। हालांकि बहुत हद तक ये भी चर्चा शुरू हो चुकी है कि दोनों ही खेमे के लिए दरवाज़ा खुला है, लेकिन जब से उन्होंने सरकारी बंगला छोड़ा है तब से एक बात और तेज़ी से शुरू हो गई है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मुकेश सहनी की सारी बातचीत हो चुकी है। लेकिन फिर मुकेश सहनी ने जिस बात की घोषणा की है उस घोषणा को लेकर के अब चर्चा फिर से एक बार शुरू हो चुकी है कि क्या करेंगे मुकेश सहनी। एक तरफ जहां मुकेश सहनी के बंगला छोड़ने के बाद ये कहा जा रहा था कि वो एनडीए का हिस्सा होंगे, तो वहीं पूर्व मंत्री और विकासशील इंसान पार्टी के सुप्रीमो मुकेश सहनी ने उत्तर प्रदेश में अपना कार्यकर्ता सम्मेलन करेंगे, इसकी घोषणा कर दी है। कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे और इसके साथ साथ 2024 के चुनाव का आगाज भी हो जाएगा। बताया जा रहा है कि इस सम्मेलन में रूपरेखा तैयार की जाएगी। विकासशील इंसान पार्टी राष्ट्रीय प्रवक्ता देवज्योति ने शुक्रवार को ये सारी बातें बताई। उन्होंने कहा कि मुकेश सहनी उत्तर प्रदेश के वाराणसी में कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करेंगे। मुकेश सहनी 28 मई को दिन के 12 बजे बनारस के दंदूपुर चांदमारी स्थित celebration lawn ring road phase one में कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। इस आयोजन में पार्टी के तमाम नेता और बड़ी संख्या में कार्यकर्ता भी उपस्थित रहेंगे। स्थानीय स्तर पर भी इस आयोजन को लेकर के बड़ी तैयारी की जा रही है और कार्यकर्ताओं में काफ़ी जोश है। देवज्योति ने कहा कि विकासशील इंसान पार्टी उत्तर प्रदेश के अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं से विचार विमर्श करने के बाद इस कार्यक्रम का आधार रखी है। इसके साथ साथ आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की राजनीति में विभिन्न पहलुओं पर इसमें चर्चा की जाएगी, विचार किया जाएगा और फाइनल डिसीजन पर पहुंचा जाएगा। उन्होंने कहा कि यूपी की राजनीति में निषाद वोट का अच्छा खासा महत्व है, वो वोटों को प्रभावित करती है और परिणाम उसके अनुसार आते हैं। इसके लिए 2021 में हुए चुनाव में हमारी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर अपने उम्मीदवारों को उतारा था। तब खुद मुकेश सहनी ने कई दिनों तक राजधानी लखनऊ में कैंप किया था। देवज्योति ने कहा कि उत्तर प्रदेश में विकासशील इंसान पार्टी की लखनऊ में ऑफिस भी है, जहां पार्टी के नेता और कार्यकर्ता आम लोगों के बीच पार्टी की नीतियों को बताते हैं, चर्चा करते हैं और परस्पर संपर्क में रहते हैं। उन्होंने उम्मीद जताई कि इस कार्यकर्ता सम्मेलन से पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं में जोश भरेगा तथा अपने समाज के लोगों के साथ साथ जो लोग समान विचारधारा वाले हैं वो हमारे साथ जुड़ेंगे। अब इस बात को लेकर के चर्चाएं शुरू हो गई हैं और मुकेश सहनी जब ये कार्यक्रम कर लेंगे उसके बाद क्या कुछ निकल करके आता है ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन अभी तो मुकेश सहनी ने लगभग ये कर दिया है ऐलान कि वो 28 तारीख को कुछ बड़ा करने वाले हैं और हो सकता है कि उस दिन बहुत कुछ सामने नजर आ जाए। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।